brahmeshwar mukhiya की हत्या hulas pandey ने की है, ये बात CBI कह रही है और ना सिर्फ कह रही है बल्कि लिखित रूप में आरा का जो जिला सत्र न्यायालय है उसमें ये बातें लिखित रूप में सौंपी गई है। ये बड़ा मसला है बिहार का बहुचर्चित brahmeshwar mukhiya हत्याकांड। आपको याद होगा 1 जून 2012, जी हां, जिस दिन brahmeshwar mukhiya की हत्या की गई थी उस दिन के बाद से ये सवाल लगातार उठ, उठ, उठते रहा है कि आखिर ब्रह्मेश्वर नाथ सिंह और brahmeshwar mukhiya की हत्या किसने की है। CBI लगातार इस पर काम कर रही थी। बीच में एक वो दौर भी आया जब CBI ने पोस्टर तक चिपकाए आरा के गलियों में दीवार पर कि जो व्यक्ति भी brahmeshwar mukhiya के हत्यारों को खोज निकालेगा उसे अमूमन इतने रुपए का इनाम दिया जाएगा। लेकिन अब इस पर बड़ी कार्रवाई की गई है और CBI की तरफ से सप्लीमेंट्री चार्जशीट जो है वो दाखिल की गई है। पूरी खबर आपको विस्तार से हम बताने जा रहे हैं और ये एक बड़ी खबर है क्योंकि brahmeshwar mukhiya एक जाति विशेष भूमिहारों के सिरमौर रहे हैं, आज भी हैं और शायद आने वाले कई दिनों तक वो भूमिहार समाज के एक बड़े आइडियल के रूप में याद रखे जाएंगे। जी हां, देखिए जो मामला सामने आया है उसके अनुसार CBI ने सप्लीमेंट्री चार्जशीट आरा के जिला एवं सत्र न्यायालय में दायर किया है। सेशन जज 3 के कोर्ट में दायर चार्जशीट में पूर्व MLC Hulas Pandey समेत 8 लोगों को नामजद अभियुक्त बनाया गया है। अब आपको नाम उन तमाम लोगों के बता देते हैं जिनका नाम hulas pandey के साथ इस हत्याकांड में जोड़ा गया है CBI के द्वारा। देखिए, अभय पांडे, नंद गोपाल पांडे, रितेश कुमार, अमितेश कुमार पांडे, प्रिंस पांडे, बालेश्वर पांडे, मनोज राय उर्फ मनोज पांडे का नाम जो है वो शामिल किया गया है। और सबसे चौंकाने वाली जो बात है कि ये तमाम लोग जिनको अभियुक्त बनाया गया है brahmeshwar mukhiya हत्याकांड में, ये सभी के सभी भूमिहार समाज से ही आते हैं। मतलब brahmeshwar mukhiya की हत्या उनकी जाति के लोग ही किए थे, ये बातें अब CBI खुद कह रही है। मिली जानकारी के मुताबिक CBI के स्तर से दायर इस चार्जशीट में कहा गया है कि hulas pandey ने 7 अन्य आरोपियों के साथ मिलकर ब्रह्मेश्वर नाथ सिंह उर्फ brahmeshwar mukhiya की हत्या का षड्यंत्र रचा था। hulas pandey अभी चिराग पासवान की पार्टी लोजपा रामविलास के संसदीय बोर्ड यानी पार्लियामेंट्री बोर्ड के अध्यक्ष हैं, जो कि एक पार्टी में बड़ा पद माना जाता है। तो चिराग पासवान की पार्टी के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष hulas pandey जो हैं वो मुख्य अभियुक्त बनाए गए हैं ब्रह्मेश्वर नाथ सिंह और brahmeshwar mukhiya हत्याकांड में। आपको बताएं कि आरा के कतीरा मोड़ पर 1 जून 2012 की अहले सुबह 4 बजे एकत्र हुए थे, जहां brahmeshwar mukhiya अपने रोजाना की दिनचर्या के तहत मॉर्निंग वॉक यानी सुबह टहलने निकले थे।
और अपने आवास की गली के पास पहुंचे थे, तभी उनके पास से जो छह गोलियां उनको लगातार मारी गई, जिस मारकर हुलास पांडे ने ये गोलियां मारी हैं, ये बात CBI कह रही है। ये सभी गोली देसी कट्टा जो होता है, देसी पिस्तौल जो होता है, उससे चलाई गई थी। जी हां, वहीं CBI ने इस मामले की पूरी गहनता से जांच करने के बाद यह अनुपूरक चार्जशीट दायर किया है। इसमें इन आठ आरोपियों को मुख्य रूप से अभियुक्त बनाया गया है। रणबीर सेना के प्रमुख 70 वर्षीय ब्रह्मेश्वर नाथ मुखिया की हत्या के तकरीबन एक साल बाद 12 जुलाई 2013 को इस मामले की जांच CBI को सौंपी गई थी। उनकी हत्या से संबंधित एफआईआर आरा के नवादा थाने में दर्ज की गई थी, जिसकी एफआरआई एफआईआर संख्या जो है वो एक सौ उनचालीस बाई दो हजार बारह है। इसमें हत्या, आपराधिक षड्यंत्र समेत अन्य संगीन आपराधिक धाराएं लगाते हुए अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था। CBI की 10 वर्ष की लंबी मशक्कत और गहन जांच के बाद मुख्य आरोपियों को चिन्हित करते हुए उनके खिलाफ चार्जशीट दायर किया गया है। तो आप सोचिए, अब यह भी हो सकता है कि हुलास पांडे जो है उनकी गिरफ्तारी भी हो सकती है और ये एक बड़ा झटका जो है वो लोजपा रामविलास यानी चिराग पासवान की पार्टी को लग सकता है, क्योंकि उनके पार्लियामेंट्री बोर्ड के अध्यक्ष हैं ये। और आपको याद होगा कि CBI ने वो पोस्टर भी चिपकाए थे आरा की गलियों में, वहां के दीवारों पर, कि जो भी ब्रह्मेश्वर नाथ सिंह उर्फ brahmeshwar mukhiya के हत्यारे को खोज निकालेगा उसे 10 लाख रुपए का इनाम भी दिया जाएगा। लेकिन बाहुबली हुलास पांडे, जिनकी छवि एक बाहुबली की है, इनके भाई सुनील पांडे की छवि भी बाहुबली की है, और इनको जब अब अभियुक्त बनाया गया है तो अब यह मसला भी चलने लगा है, इस पर चर्चा भी होने लगी है कि क्या बहुत निकट जल्दी भविष्य में बहुत जल्दी हुलास पांडे गिरफ्तार हो सकते हैं, क्योंकि अनुपूरक सप्लीमेंट्री चार्जशीट जो दायर किया गया है उसके तहत जो आठ मुख्य अभियुक्त हैं उसमें सबसे पहला नाम हुलास पांडे का दिया गया है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, जो भी अपडेट होगा उससे आपको हम रूबरू कराते रहेंगे। मेरा नाम उदित नारायण है, बहुत बहुत शुक्रिया।